तीन महान आत्माउं द्वारा गड़ा गया एक जीवन समाज की बहतरी को समर्पित एक जीवन विलक्षन दूर दर्शिता से जिया गया एक जीवन जीवन कमल नयन बचाज का अगर किसी एक व्यक्ति को अपने दम पर एक व्यावसाइक सामराज्य खड़ा करने का श्रे दिया जा सकता है तो निस संदे उनका नाम है कमल नयन बचाज बहु मुखी प्रतिभा के धनी कमल नयन बचाज ने अपने विशाल व्यक्तित्व को प्रसिद्धी की चका चौन से हमेशा दूर रखा गांधी वादी जमना लाल और जानकी देवी के घर 23 जन्वरी 1915 को वर्धा में जन्मे कमल नयन अपने जन्म के साथ बजाज परिवार में अपार खुश्या लेकर आये क्योंकि बच्चों को गोद लेना इस धन्वान परिवार की नियती बन चुकी थी कमल नयन बच्चपन से ही निडर और साहसी थे जब वो कोई चुनौती स्वीकार कर लेते थे तो उसे पूरा करके ही दम लेते थे नतीजा चाहे कुछ भी हो उनके मन में राश्ट्र प्रेम का बीज भी बहुत छोटी उम्र में ही पढ़ गया था जब महात्मा गांधी ने विदेशी वस्त्रों के बहिशकार का आःवान किया तो बजाज परिवार ने विदेशी वस्त्रों की होली जलाई होली को आग दिखाने का काम छै साल के बालक कमल नयन नहीं किया एक बार उनके मित्रों ने उन्हें चुनौती दी, कि अगर वो चाहते हैं कि वे भी खादी अपनाएं, तो पहले कमल नयन वर्धा के बच्राज भवन की दिवार से नीचे कूद कर दिखाएं कमल नयन फौरण दस फूट उंची दिवार से कूद पड़े वो जीवन भर खादी के कटर समर्थक बने रहे विनोबा जी के आश्रम में मिले शिक्षण और प्रशिक्षण ने कमल नयन के चरित्र की वास्त्विक नीव रखे और उनके जीवन को अर्थ भी दिया और दिशा भी कोई व्यक्ति या काम छोटा या बड़ा नहीं होता ये बात उन्होंने यहीं सीखी ये भावना उनमें जिंदगी भर बनी रही उन्होंने इमानदारी और द्रिर्टा के गुन अपने मार्ग दर्शक गांधीजी से सीखे स्वावलंबन और सादगी की सीख अपने गुरू विनोबा से ली और नैतिक्ता और समाज कल्यान के लिए काम करने की धुन अपने पिता जमना लालबजाज से पाए लेकिन कमल नयन ने इन महापुर्शों के विचारों को पहले तर्ग की कसौटी पर कसा उनसे जिरा की और समाधान के बाद ही उन्हें स्वीकार किया एक बार जब विनोबा ने कमल नयन से कहा कि तुम में कुछ कमजोरियां हैं तो हाजर जवाब शिश्य ने फौरण उत्तर दिया अगर मेरे अंदर कमजोरियां हैं तो उसकी जिम्मेदारी भी आप पर है आप मेरे गुरू हैं आपकी शिक्षा में जरूर कोई कमी रही होगी सत्या ग्रह आश्रम के बाद कमल नयन को पहले गुजरात विद्यापीट फिरल मोडा में वालजी देसाई के निरिक्षन में पुने के जहंगीर एंड कोवरबाई वकील्स प्योपिल जोन स्कूल में और सिलोन में बरनाड आलू विहारे से एक साल की शिक्षा मिली 1936 में कमल नयन ने केंब्रिज में दाखिले के लिए अरजी दी लेकिन विधिवत शिक्षा न होने के कारण अरजी रध हो गए कमल नयन हार मानने वालों में से नहीं थे उन्होंने तर्क दिया कि जहां दूसरे प्रत्याशी छात्र बस ग्यान अरजित करेंगे और दुनियादारी में लग जाएंगे वहीं कमल नयन भारतियों और अंग्रेजों के बीच बहतर समझ पैदा करने का काम करेंगे हेड मास्टर के सामने दाखिला देने के अलावा कोई विकल भी नहीं बचा लगातार स्कूल बदलते रहने का कमल नयन के मन पर गहरा असर पड़ा वैसे तो वो बड़े खुश मिजाज थे लेकिन अकेलापन महसूस करते थे किसी एक जगा ज्यादा ना रह पाने के कारण वो स्थाई दोस्त बना ही नहीं पाए स्वतंतरता संग्राम के केंदर में रहते हुए और प्रमुख नेताओं के संपर्क में आने से कमल नयन का मन च्वलंध राष्ट्र प्रेम से ओत प्रोत हो गया किरफदारियां जेल यात्राएं जुर्माना संपत्ति की जब्ती बजाज परिवार के लिए रोज मर्रा की बातें थी 1930 में गांधी जी ने नमक सत्याग्रहे आंदोलन छेड़ा तो डांडी मार्ज में हिस्सा लेने वाले चुनिंदा सत्याग्रहियों में 15 वर्षिय कमल नयन भी शामिल थे इस दोरान कमल नयन ने जिन अनेक महत्वपूर कारियों को काम्यावी से अंजाम दिया उनमें वर्धा, चिमूर, आश्टी के स्वतंतरता सेनानियों के लिए कानूनी सहायता जुटाना और उन्हें मृत्युदंड जैसी सजाओं से बचाना भी शामिल था इन आंदोलन कारियों में उनके चचेरे भाई राधा कृष्ण भी शामिल थे राश्ट्र निर्मान के कारे में उनकी भूमी का आजादी के बाद भी जारी रही 1947 में कॉंग्रिस कारे कारणी ने कमल नयन को देशी राज्यों की उपसमिती का सदस्य नामजद किया और बाद में स्वतंत्र भारत की All India States People's Conference का कोशा ध्यक्ष नियुक्त किया सरदार पटेल के प्रतिनिधी के रूप में उन्होंने दक्किनी रियासतों के भारतिये संग के साथ विलाय में एहम भूमिका निभाई वो लगातार तीन बार लोक सभा के सदस्य चुने गए जहां उन्होंने हमेशा आम आदमी के पक्ष में और उसकी जिंदगी की बेहतरी के लिए आवाज उठाई संसद की कारवाई में वो बढ़ चड़ कर हिस्सा लेते थे शैक्षनिक, सांस्कृतिक, सामाजिक और अध्योगिक समस्याओं पर वो खुल कर बोलते थे राजनैतिक और व्यवसाईक व्यस्तता के बावजूद कमल नयन एक पारिवारिक व्यक्ति थे 30 जून 1937 को कमल नयन का विवाह सावित्री देवी पोदार के साथ हुआ ये शादी बगैर टीम टाम और दोनों परिवारों के सामाजिक स्तर से विप्रीत तो थी लेकिन बजाज परिवार के सादगी के व्रत के एक दम अनुरूप थी स्वतंत्र चिंतक की रूप में कमल नयन ऐसा जीवन साथ ही चाहते थे जो उनकी बराबरी कर सके एक द्रिड इच्छा शक्ति वाली पत्नी पाने की उनकी कामना भरपूर मात्रा में पूरी हुई सावित्री देवी दबंग, जिद्धी और किसी के आगे न जुकने वाली महिला थी इसलिए जैसा की सावित्री देवी ने खुद लिखा है जब बिजली के दो जिन्दातार मिलते हैं तो यही होता है कमल नयन में ये खासियत थी कि वो परिवार के हर सदस्य को ये एहसास कराते थे कि वो उनके लिए खास है और घर में उसकी एक अपनी जगा है 1938 से 1942 का समय बजाज समों के लिए बड़ा कठिन था फैक्टरियां ठीक नहीं चल रही थी और जमनालाल अपनी अस्वस्थता और सामाजिक कारियों पर ज्यादा ध्यान देने के इरादे के चलते कारोबार संबंधी गतिविद्यों से अलग हो गए थे कमल नयन ने केमरिज की पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी और परिवार का कारोबार संबालने के लिए भारत लोटा है 1942 का साल अशुब साबित हुआ 11 फरवरी के दिन वर्धा में जमनालाल का निधन हो गया वे 33 वर्ष के थे गहरे दुख से विचलित 27 वर्षिय कमल नयन को अपने कंधों पर आपड़ी जिम्मेदारियों का एहसास हुआ 1942 से 1972 के बीच का दौर राजनैतिक द्रिष्टी से बेहत नाट किये रहा आजादी की लड़ाई प्रिटिश राज का अंत देश के बटवारे की त्रासदी और पाकिस्तान और चीन के साथ युद्थ यही वो हलचल भरा दौर था जिसमें बचाज समुगने गंभीर चुनौतियों का सामना करते हुए कमल नयन के नित्रित्व में लगातार एक के बाद एक काम्याबी की मंजिले दह की उन्होंने अपनी कमपनियों को नया रोब और विस्तार देने का कठिन काम ही नहीं किया देश के और द्योगिक विकास में भी योगदान दिया वो देश के पहले ऐसे उद्योग पतियों में से थे जिन्होंने टेक्निकल विशेशक गिता के लिए विश्व की प्रसिद बड़ी कमपनियों को भागिदारी बनाया जैसे हॉलेंड की फिलिप्स और इटली की पियाजियों एन कमपनी कई बार उनके आलोचक उनके गयर पारंपरिक विचारों पर प्रश्ण चिन लगाते थे लेकिन अंत में उनके फैसले ही सही साबित होते थे और आलोचकों का मूब बंध हो जाता था कमल नयन के नित्रित्व में मुकंद ने आँच उद्योग में गूंजने वाला फ्रूगल इनवेशन का मुहावरा बहुत पहले ही प्रचलित कर दिया था सब की राय के खिलाफ और भारी घरेलू मांग के बावजूद उन्होंने मुकंद आयन एंड स्टील में निर्मित इसपात का निर्यात चुरू किया बरसों बाद जब घरेलू बाजार में इसपात में मंदी का दौर आया तब तक मुकंद का नाम अंतराश्ट्रियस तर पर स्थापित हो चुका था और उसे अपना माल निर्यात करने में कोई दिक्कत नहीं जहलनी पड़ी उन्होंने वाहन और बिजली के ख्षेत्र में भी तब कदम रखा जब लोगों की इनमें खास रूची नहीं थी सस्ते वाहन और बिजली की मांग के मामले में उनकी दूर दर्शिताद देश के लिए अमूल्य सिद्ध हुई वो अपने प्रतिसफर्धियों के साथ भी टेक्निकल जानकारी और अनुभव साजा करने में विश्वास रखते थे बजाज आटो, मुकंद, बजाज हिंदोस्तान और बजाज इलेक्टिकल्स के जरिये उन्होंने अनेक उद्मियों को लगो उद्योग शुरू करने में सहायता दी अपनी दूर द्रिष्टी और द्रिड़ता से उन्होंने विभिन व्यवसायों को बजाज समू के छत्र के नीचे बड़ी मजबूती से लाखडा किया लेकिन कमल नयन ने व्यवसाय संबंधी क्रांतिकारी विचारों को अपनी राष्ट्रवादी तथा मानवतावादी भावनाओं पर कभी हावी नहीं होने दिया इसी लिए उन्होंने व्यापार के उन ख्शेत्रों को नजर अंदाज किया जिन में लाब थुथा लेकिन वे राष्ट्रहित में नहीं थे वो टेक्स्टाइल में नहीं गए क्योंकि खादी को समर्पित थे हिंदुस्तान शुगर मिल्स होते हुए भी उन्होंने शीरे में बोतल बंद शराब बनाने की इजाज़त नहीं थी क्योंकि वो मद्यपान के विरोधी थे कमल नयन ने निष्ठा, न्याय संगती, इमानदारी और नैतिकता के आधार पर एक कमपनी समू का सफलता पूर्वग गठन किया इन सभी जीवन मूल्यों की नीव उनके पिता जमनालाल ने रखी थी व्यवसाई कमल नयन अपनी सार्वजनिक जिम्मेदारियों को कभी नहीं भूने अपने पिता की तरह वो भी ये मानते थे कि कारोबार का मतलब सिर्फ मुनाफ़ा कमाना ही नहीं होता उसका संबंध समाज कल्यान से भी होता है जमनालाल की इच्छा को ध्यान में रखते हुए कमल नयन ने परिवार की संपत्ती में पिता के समूचे हिस्से से जमनालाल बजाज सेवा ट्रस्ट की स्थापना की उन्होंने शिक्षा, स्वास्थ सेवा, अकाल और बाढ़ पीडितों को राहत जैसे कल्यान कारी कारियों के लिए भी सहायता दे विनोबा के महान ग्रंत, गिताई की चिर्स्थाई बनाने और अपने गुरु को श्रद्धांजली देने के लिए उन्होंने वर्धा में अध्वितिये गिताई मंदिर की स्थापना की इस मंदिर में ना कोई छत है ना ही कोई प्रतिमा फिर भी जैसा सुकून यहां है वैसा और कहीं नहीं कमल मयन ने एक मई 1972 की आधी रात को एहंदाबाद के राजभवन में शान्ती से अंतिम सांस ली साबर मती के तड़ पर उनका अंतिम संसकार किया गया सयोग की बात है कि इसी धाम से उनकी शिक्षा और सार्वजनिक जीवन की शुरुवात हुई थे यशस्वी पिता के विख्यात पुत्र सुयोग्य सांसत दूर्दशी व्यवसाई सच्चे राश्ट प्रेमी और इन सब के ऊपर सत्यनिष्ट व्यक्ति कमल नयन बजाज की धरोहर अनवरत और अक्षोन है